आने वाला है और कली जो स्पीक्टर है वो जाके मुझके मंत्री से मिलते हैं और बारा तारी को प्रदान मंत्री आ रहे हैं यहाँ पर तो किस तरह से देखते हैं आप क्या कहना पात ऐसी है भाई कि जब से क्रिकेट में जांबलिंग जुगार और जुगार शुरू हुआ तब से मैच फिक्सिंग ये शब्द हमें बार-बार कान पर आता है अरे भाई मैच फिक्सिंग है ये मैच फिक्सिंग है इस वकार की मैच फिक्सिंग महाराष्ट्रा में होने जा रही है आज चार ब नार्वेकर उन्हें सर्वच्च नायले ने ट्राबोनल का दर्जा दिया कि आप निर्णे लिजे आप न्याय कीजिए इस बारे में डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में और हमारा जो कहिना है कि इस राज्य के मुख्यमंत्री गैर कानुनी तरिके से सत्ता पर वैटे हैं वो हमारे हिसाब से एक अफराद है आरोपी है अगर न्याय मुर्ति न्यायले ट्राबिनल जाकर बन कमरे में मुख्यमंत्री आरोपी के घर में जाकर दो घंटा बैठता है बार-बार तो आप क्या समझोगे और आज फैसला है तो क्या आप आरोपी को आपका फैसला दिखाने के लिए गए थे कि मैं यह और्डर देने जा रहा हूं यह बात हमने सुप्रिम कोड के रेकॉड पर हमने ले ली है रेकॉड पर लाया है हमने आज फैसला है और देश के प्रधान मंत्री जी बारा तारिक को माराष्ट्र में उनका एक दवरा है उनका टूर है वो करने जा रहे है रोड़ शोब गिरे नाशिक में है उसका मतलब क्या है अगर आपको पता है कि आज फैसला आने वाला है और सविधान कहता है यह सरकार गयर कानुनी है अगर सविधान की हिसाब से फैसला होते सरकार गयर कानुनी हो सकती है और सरकार बरखास हो सकती है फिर भी प्रधान मंत्री महाराष्टा में आज आ रहे है दो दिन के बार उसका मतलब है प्रधान मंत्री को फैसले के बारे में जानकारी है और मैच फिक्सिंग के बारे में जानकारे है इसलिए वाप मैं इश्वास है कि मैं आ रहा हूं और सरकार रहेगी तो मिर्णे मुझे मालूम है दूसरी बात आज फैसला है गैर कानूनी सरकार का और हमारे जो मुख्य मंत्री महोद्य है वो डावस में जा रहे हैं अगर आपकी सरकार हम मानते हैं कि गैर कानू करार दी सकती है तो आप में इतना आत्मय उश्वास कहां आया कि फैसला कुछ भी हो मैं बताओ राज्य का मुख्य मंत्री डावस एक डिलेगेसिंग के साथ जा रहा हूं उसका मतलब आपको भी मैच फिक्सिंग के बारे में पुरी जानकारी है और आपको निर्णे पहले स से मालूम है यह सबी बाते दोनों बाते प्रधान मंत्री महाराष्टा में आने की बात और मुख्य मंत्री डावस जाने वाली बात हम सुप्रीम कोड के रेकार्ड पर ला रहे है यह पूरी तरह से मैच फिक्सिंग है आज का जो निर्णे होने वाला है और महेच आपचारि किता है